मैं आईने में अपना चेहरा भूल सकता हूँ, तुम्हारा कभी नहीं।
इतना।
हेलो एवरीवन, तो जैसा कि आप अभी स्क्रीन पे देखें तो इस तरह के शानदार अट्रैक्टिव स्टेटस वीडियो आप भी बना सकते हैं kinemaster application की मदद से। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त संजीत कुमार गौतम और स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Scene Sanjeet पर। तो आइए दोस्तों इसको शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि kinemaster application open कर लेना है और उसके बाद प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके नाइन सिक्सटीन का फ्रेम सेलेक्ट कर लेना है। फ्रेम सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि सीधा मीडिया पे जाना है और मीडिया पे जाने के बाद आपको कुछ पिक्चर सेलेक्ट कर लेना है। तो जैसा कि हम यहाँ पे अभी कुछ पिक्चर सेलेक्ट कर लेते हैं, तो जैसे आप तीन पिक्चर सेलेक्ट कर लीजिएगा तो इस तरह से हमें तीन पिक्चर सेलेक्ट कर लिए। और दोस्तों जो अभी आपको स्क्रीन पे ये जो पिक्चर दिख रहा है तो इस तरह के आप भी पिक्चर एडिटिंग कर सकते हैं। तो उसके लिए आप YouTube channel X R editing पे जाइएगा, जिसका कि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सीधे उस लिंक से उस चैनल पे जा सकते हैं। तो आप भी इस तरह के अट्रैक्टिव एडिटिंग कर सकते हैं। और स्टेटस बनाने के लिए आगे अभी आप वीडियो में बने रहिए। तो अब दोस्तों आपको करना क्या है कि इस पिक्चर पे क्लिक करना है और यहाँ पे पैन एंड जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इस पिक्चर को आपको इस तरह से फुल स्क्रीन कर देना है और स्टार्ट एंड इन पोजीशन को सेम रखते हुए इस पे आपको क्लिक करके इसको डन कर देना है। तो इसी तरह से दोस्तों तीनों पिक्चर के लिए करेंगे तो ये दूसरा वाले पिक्चर के लिए भी स्टार्ट एंड इन पोजीशन को सेम रखेंगे पैन एंड जूम वाले ऑप्शन पे क्लिक करके, तो इसको भी इस तरह से हम कर लेंगे और ये वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको डन कर देंगे। और ये तीसरा वाले पिक्चर को भी हम स्टार्ट एंड इन पोजीशन को सेम रखते हुए इस तरह से हम इसको डन कर देंगे। अब दोस्तों आपको इसमें करना क्या है कि आपको इस पिक्चर पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको इसमें सभी पिक्चर में आपको विग्निटी को ऑन कर देना है। तो इस तरह से दोस्तों आप विग्निटी को ऑन कर दीजिएगा तीनों पिक्चर में। ऑन करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि दोबारा से इस पिक्चर को सेलेक्ट करना है, इसमें क्लिप ग्राफिक्स पे जाना है और इन एनिमेशन नाम का आपको ग्राफिक्स मिलेगा। और अगर आपके kinemaster में ये ग्राफिक्स नहीं है तो आप गेट मोर के ऑप्शन पे क्लिक करके इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। और दोस्तों आप इसमें सभी में इस तरह से ग्राफिक्स तीनों पिक्चर में अलग-अलग ग्राफिक्स इन एनिमेशन का ही आप लगा लीजिएगा। तो ये देखिए दोस्तों इस तरह से हमें ग्राफिक्स लगा लेते हैं। तो तीनों में हमें ग्राफिक्स अभी लगा लिए। अब दोस्तों आपको करना क्या है कि देखिए अब बताते हैं आगे कि ये जो अब ग्राफिक्स लग गया तो इसके बाद दोस्तों आप इसमें अब लेयर पे जाइएगा, मीडिया पे जाइएगा और मीडिया पे जाने के बाद आप यहाँ से एक कलर इफेक्ट वाला आप टेम्पलेट वीडियो लीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो में जो भी मटेरियल यूज किया गया है उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा। और दोस्तों अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। उसके बाद दोस्तों ये वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको फुल स्क्रीन करके डन कर दीजिएगा। दोबारा से इस पिक्चर को सॉरी वीडियो को सिलेक्ट कीजिएगा, टेम्पलेट वीडियो को, और इधर राइट में स्क्रॉल करते हुए ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे जाइएगा और इसको आप स्क्रीन करके डन कर दीजिएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को और अट्रैक्टिव बनाने के लिए हम पुनः लेयर पे जाएंगे, मीडिया पे जाएंगे और मीडिया पे जाने के बाद एक और हम टेम्पलेट वीडियो लेंगे और इस टेम्पलेट वीडियो को हम इस तरह से रोटेट कर देंगे। रोटेट करने के बाद इसको भी हम इस तरह से फुल स्क्रीन कर लेंगे और फुल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों इधर राइट में स्क्रॉल करेंगे, ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे जाएंगे और इसको भी हम स्क्रीन करके डन कर देंगे। तो दोस्तों ये जो दोनों आपको जो वीडियो दिख रहा है, तो ये जो अभी हम टेम्पलेट वीडियो लगाए तो इसका आप साउंड म्यूट कर दीजिएगा। तो इस तरह से आप साउंड दोनों का म्यूट कर दीजिएगा। ये साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा और इसको म्यूट कर दीजिएगा। अब दोस्तों आपको करना क्या है इसमें कि इस वीडियो में जो लिरिक्स वीडियो था, लिरिक्स साउंड वाला जो वीडियो था उसको लगाना है। तो उसके लिए लेयर पे जाइएगा, मीडिया पे जाइएगा और मीडिया पे जाने के बाद आप ये वाला टेम्पलेट वीडियो लीजिएगा और इसको इस तरह से आप फुल स्क्रीन कर दीजिएगा। और फुल स्क्रीन करने के बाद दोस्तों इधर आप राइट में स्क्रॉल कीजिएगा, ब्लेंडिंग के ऑप्शन पे जाके इसको आप स्क्रीन करके डन कर दीजिएगा। अब दोस्तों आपको इसमें मेन काम जो क्या करना है कि इस वीडियो के हिसाब से आप इस पिक्चर के स्लाइड को एडजस्ट करना है। तो उसके लिए आप क्या कीजिएगा कि इस तरह से आगे बढ़ाइएगा और बढ़ाने के बाद देखिए इस तरह से आगे बढ़ाने के बाद हम यहाँ पे आते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा देखिए ये हमारा यहाँ पे इसका जो है वो इस पिक्चर में ख़त्म होता है। तो इसको हम थोड़ा सा इस पिक्चर को छोटा कर देंगे। तो इस पिक्चर को छोटा करने के बाद क्या करेंगे कि जो लास्ट वाला जो पिक्चर है इसको हम इस तरह से बड़ा कर देंगे और बड़ा करके इसको डन कर देंगे। अब क्या करना है दोस्तों कि ये वीडियो हमारा पूरी तरह से बनकर तैयार हो चुका है। तो एक बार इसको हम प्ले कर लेते हैं।
मैं आईने में अपना चेहरा भूल सकता हूँ, तुम्हारा कभी नहीं।
इतना प्यार कब हुआ मुझसे?
देखिए तो इस तरह से जिस तरह से ये मतलब इसमें आवाज़ आ रहा है उसी तरह से आपको ये पिक्चर स्लाइड हो रहा है। तो ये वीडियो बहुत ही अट्रैक्टिव लगेगा दोस्तों। तो आप भी इस वीडियो को बनाइएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। उसके बाद दोस्तों ये वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अपने हिसाब से रेजोल्यूशन सेलेक्ट करके एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अपनी गैलरी में सेव कर लेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।